गुड IMC एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मैं आपका दोस्त Prakash Veer. और आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे हम यहाँ पे चर्चा करने जा रहे हैं। चर्चा क्या करने जा रहे हैं, मैं कुछ जानकारी शेयर करना चाह रहा हूँ, क्योंकि मेरी टीम से बहुत सारे लोगों को कॉल्स आ रहे हैं और मैसेज आ रहे हैं कि एक वीडियो मैं बनाऊँ जिसमें ये बताया गया हो कि नए एसोसिएट को कैसे जोड़ना है। क्योंकि जो हमारे नए एसोसिएट ज्वाइन होते हैं उनको प्रॉब्लम आती है बहुत ज़्यादा ज्वाइनिंग करवाने में कि उनको किस तरीके से किसी नए व्यक्ति को IMC में ज्वाइनिंग करवानी है, ऑनलाइन ज्वाइनिंग किस तरीके से होती है। तो इसके लिए जो हमारा एप्लीकेशन है, अपना IMC का जो एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। वहाँ पे आपकी जो लॉगिन आईडी पासवर्ड दी गई है उसको ओपन कर लेंगे और आप जिस नए व्यक्ति को जोड़ना चाह रहे हैं तो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट है कि उसके जो डॉक्यूमेंट्स हैं, आधार कार्ड, उसकी फ़ोटो और उसका पैन कार्ड या और बैंक अकाउंट, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए उसके। और जिस व्यक्ति का आप ज्वाइनिंग करवाने जा रहे हैं उसका मोबाइल नंबर, उसका मोबाइल उसके पास होना चाहिए। इससे मोबाइल में जो आएगा ओटीपी आने वाला है वो आपको मिलेगा और आप उसकी ज्वाइनिंग आसानी से करवा पाएंगे, क्योंकि वहां पर एक ओटीपी डालेंगे, इसके बाद का प्रोसेस होता है। तो चलिए दोस्तों, आइए देखते हैं किस तरीके से हम ज्वाइन करवाएंगे अपने नए एसोसिएट को।
सबसे पहले हम अपनी IMC का एप्लीकेशन ओपन करके यूज़र आईडी और पासवर्ड में लॉगिन करेंगे। इसके बाद जब ये लॉगिन हो जाएगा, ये देखिए लॉगिन हो रहा है, सारे डॉक्यूमेंट्स अपने पास पहले से ही रख लेंगे जिससे बाद में हमें किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए। ये लॉगिन हो गया। इसके बाद ऊपर थ्री लाइंस में क्लिक करेंगे, मिसलेनियस आएगा। मिसलेनियस में जाकर एप्लीकेशन फॉर्म में क्लिक करना है, जहां पर इस तरीके से हमारा एक फॉर्म खोल के आएगा और इस पे रजिस्टर विद मोबाइल ओटीपी में क्लिक करने के बाद आपको एक मोबाइल नंबर भरने का ऑप्शन आएगा, जहां पर आप उस व्यक्ति का मोबाइल नंबर डालेंगे जिसे आप ज्वाइन करा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने मोबाइल नंबर डाल दिया है। इसके बाद सेंड ओटीपी होगा और उस मोबाइल, उस व्यक्ति के मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा, जहां पर आया हुआ ओटीपी आपको इसी बॉक्स में भर देना है। भरने के बाद आपको नेक्स्ट का बटन क्लिक करना है। जिस व्यक्ति को आप जोड़ रहे हैं उसके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा। तो वहाँ से ये यहाँ पर आया ओटीपी और हमने यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक कर दिया है। आगे यू हैव ए पिन का ऑप्शन आएगा, जहाँ पर हमेशा आपको नो ही करना है। फिर स्पॉन्सर आईडी आएगा। स्पॉन्सर आईडी में उस व्यक्ति की आईडी डालनी है आप जिसकी डाउनलाइन पे नए व्यक्ति को जोड़ना चाहते हैं। स्पॉन्सर नेम और इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। स्पॉन्सर नेम ऑटोमेटिक ले लेगा वो। फिर आप आगे जाएंगे, इंडिविजुअल बोल में करके क्लिक करेंगे, मिस्टर मिस जो भी है वो उसको क्लिक करेंगे, उस व्यक्ति का नाम भरेंगे।
नीचे के ऑप्शन में अगर वो महिला है तो उसके हस्बैंड का नाम या उसके पिता का नाम, डॉटर ऑफ, या वो पुरुष है तो वहाँ पे सन ऑफ, इस तरीके से भर देंगे। भरने के बाद अगर पैन कार्ड रखता है तो पैन कार्ड का नंबर, नहीं तो नीचे आधार कार्ड से देख करके उसकी डेट ऑफ बर्थ क्लिक करनी है। फिर नेक्स्ट में क्लिक करिए। नेक्स्ट में करने के बाद आप आगे जाएंगे, प्रोसेसिंग हो रही है। फिर you have a pin code, तो यहाँ पर पिन कोड में ओपन करके पिन कोड भरना है। फिर सर्च का बटन क्लिक करेंगे तो उस एरिया का एड्रेस खुल के आ जाएगा। फिर वहाँ पर जाके आप अपने एरिया की लोकेशन डालेंगे, अपना जो आपका एड्रेस पूरा आपके आधार कार्ड पे लिखा हुआ है वो आप भर करके नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। अगर ईमेल आईडी है तो वो भर दीजिए। नॉमिनी नेम आएगा, नॉमिनी नेम में जिसको भी नॉमिनी बनाना चाहते हैं उसका नाम, उसका रिलेशन भर के नेक्स्ट करना है आपको। फिर यहाँ पे बैंक डिटेल मांग रहा है तो आईएफएससी कोड भरेंगे। इसके बाद अगर नहीं है तो नो में क्लिक कर दीजिए, अगर है तो आईएफएससी कोड, इसके बाद पूरा डिटेल भरने के बाद आगे बढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। नेक्स्ट में करने के बाद आगे रजिस्टर नाउ का ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपकी एक यूज़र आईडी और पासवर्ड जनरेट होकर आएगा। उस यूज़र आईडी को लेकर नीचे की तरफ क्लिक करने पे एक डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन आएगा, तो उस डॉक्यूमेंट में क्लिक करेंगे और नई यूज़र आईडी को उसमें डाल करके वेरीफाई करेंगे। ठीक है, तो वेरीफाई करने के बाद फ़ोटो, आईडी, एड्रेस प्रूफ और आपके बैंक डिटेल को मांगेगा। आप उस पूरी डिटेल को भर दीजिए। इसके बाद उसको अपलोड कर दीजिए डॉक्यूमेंट्स को। ध्यान रहे कि किसी भी व्यक्ति को आईडी जनरेट करने के बाद उसकी जाकर के लॉगिन कराना ज़रूरी होता है। इसके बाद आपकी आईडी लॉगिन हो चुकी है।
तो दोस्तों आपने देखा किस तरीके से यहाँ पे हम अपने एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने नए एसोसिएट को ज्वाइन कराएंगे। आपको ये जानकारी शायद आपके लिए काम आएगी, या आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स पे नीचे ज़रूर बताइएगा और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों से शेयर करिए और जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं, जिससे आगे आने वाले वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहें। Good IMC B.